हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज हम देखेंगे कि 576 का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करेंगे, square root of 576, 576 का वर्गमूल कैसे निकालेंगे। तो इसका आंसर हम दो तरीके से करेंगे, दो मेथड से। First by long division method, second by prime factorization method. तो बेसिकली हम इसमें लॉन्ग डिवीजन मेथड इस्तेमाल करेंगे। तो लॉन्ग डिवीजन मेथड में क्या होता है कि हम इसको ऐसे राइट करेंगे 5 7 6, राइट साइड से इधर से हम पेयर बनाने शुरू करेंगे। तो यहाँ पर एक पेयर बनेगा और यहाँ पर एक ही डिजिट है तो इधर जीरो बढ़ा के पेयर कंप्लीट कर लेंगे। अब हम देखेंगे जी जो हमारा पहला पेयर है वो किसके स्क्वायर में आता है। अगर आप देखोगे तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, ये ज्यादा हो जा रहा है तो हम इसको लेंगे। ये जो फोर होगा इसको पहले टर्म के नीचे राइट किया जाएगा जीरो फोर। ये जो टू है इसको डिवाइजर में राइट किया जाएगा यहाँ पर, और वही चीज हम क्वाशिएंट में भी राइट करेंगे और फिर क्वाशिएंट वाले को यहाँ पर ला करके ऐड कर लेंगे। अब क्या होगा, टू प्लस टू फोर हो जाएगा, यहाँ पर एक डिजिट लिखने की जगह छोड़ देंगे, फाइव माइनस फोर करेंगे वन हो जाएगा। अगला पेयर ऐसे राइट कर लेंगे सेवेंटी सिक्स, ये हो गया वन सेवेंटी सिक्स। अब फोर के यहाँ पर हम वही नंबर लिखेंगे और उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि या तो 176 के इक्वल आ जाए या तो इसके लेस आ जाए। तो हम यहाँ पर फोर को रखेंगे और फोर से मल्टीप्लाई करके चेक करेंगे। फोर फोर जा सिक्सटीन वन कैरी, फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवेंटी सिक्स। तो अगर हम यहाँ पर फोर रखते हैं, क्वोशेंट में भी फोर राइट करके मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिल जाएगा वन सेवेंटी सिक्स और रिमाइंडर मिल जाएगा जीरो। जिस स्टेप में रिमाइंडर जीरो हो जाता है उस स्टेप में क्वोशेंट हमारा क्या होता है, आंसर होता है। तो इस प्रकार से जो स्क्वायर रूट होगा 576 का वो हो जाएगा 24। 576 का वर्गमूल कितना होगा, 24। तो यहाँ पर हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इस क्वेश्चन को करेंगे। यहाँ पर हमारा है 576, इसको देखो टू से डिवाइड करना शुरू करेंगे, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन टू से करेंगे तो टू एटीन जा थर्टी सिक्स, टू नाइन जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री। तो यहाँ तक हम देखेंगे कि जो 576 है इसका जब स्क्वायर रूट करेंगे तो इसके जो फैक्टर आएंगे, देखो ये हमारे फैक्टर होते हैं, तो इसके जो फैक्टर हमारे पास आए हैं two into two, two into two, two into two, three into three. तो आप देखोगे कि ये डबलेट को फॉर्म कर रहे हैं, पेयर बना रहे हैं। पेयर मतलब होता है दो सेम टाइप के नंबरों का समूह। तो एक ये बन रहा है, एक ये बन रहा है, एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है। यहां से एक टू, यहां से एक टू, यहां से एक टू और यहां से थ्री। ध्यान रखना दोनों में से एक ही नंबर को बाहर लेना है।
तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू टू जा फोर, फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। इस प्रकार से आप देखेंगे कि जो square root 576 है वो 24 होता है। कितना होता है? 24, यानी कि 576 का वर्गमूल कितना होता है? 24 होता है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।